हिंदुस्तान में भारतीय रेल की यात्री सेवा भले ही बंद हो, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि रेल कर्मचारी इस वक्त देश के लिए कुछ नहीं कर रहा है। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए भारतीय रेल के कर्मचारी दिन रात कारखानों में काम कर रहे हैं।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
देश भर में कोरोना महामारी के चलते आईसीयू और आइसोलेशन वार्ड की बहुत ज़रूरत पड़ रही है और ऐसे में रेलवे ने अपना कदम बढ़ाते हुए ट्रेन के कोच को ही आइसोलेशन वार्ड में तब्दील करना शुरू कर दिया है। अजमेर के लोको वर्कशॉप ने नया प्रयोग करते हुए ट्रेन के कोच को आइसोलेशन वार्ड के रूप में विकसित किया है। लोको वर्कशॉप ने इस कोच की रिपोर्ट रेल मंत्रालय को भेजी है और यदि इसकी अनुमति मिलती है तो अजमेर का कैरिज वर्कशॉप बड़ी संख्या में ऐसे आइसोलेशन वार्ड कोच तैयार कर भारत सरकार को सौंप सकता है। अजमेर का ये वही कैरिज वर्कशॉप है जिसे देश के सर्वश्रेष्ठ रेलवे वर्कशॉप के रूप में गत वर्ष चुना गया था। कोरोना वायरस के संक्रमण के भय के बीच इस रेलवे वर्कशॉप ने एक बार फिर पूरे देश का ध्यान अपनी तरफ खींचा है। इस वर्कशॉप में एक ऐसा कोच तैयार किया है जिसे कोरोना वायरस संक्रमित मरीज के इलाज के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। हालांकि ये केवल एक प्रयोग है, लेकिन सरकार अगर इस पर मंजूरी देती है तो उस अजमेर का ये कारखाना इस प्रयोग को कोरोना महामारी को हराने के लिए तैयार कर देगा। अजमेर के कैरेज वर्कशॉप में इस कोच को तैयार करने में मुख्य कारखाना प्रबंधक आर के मुंदड़ा और अतिरिक्त मुख्य यांत्रिकी अभियंता रामावतार की मुख्य भूमिका रही है। दोनों अधिकारियों के निर्देश में तैयार इस कोच में एक साथ चौदह मरीजों को आइसोलेट कर उनका इलाज किया जा सकता है। अजमेर कैरेज वर्कशॉप ने इस बात का पूरा ध्यान रखा है कि जीवन रक्षा से संबंधित आवश्यक मेडिकल इक्विपमेंट कोच में रखे जाने की जगह हो, साथ ही डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ यहां रहकर उन मरीजों की देखभाल कर सके। इस कोच में बिजली और पानी की व्यवस्था को बाहर से ही बनाया जाना जरूरी है ताकि मेडिकल इक्विपमेंट 24 घंटे काम कर सके। इसके लिए इस कोच में कुछ आवश्यक इंतजाम भी किए गए हैं और अब अगर रेल मंत्रालय अपनी अनुमति देता है और सरकार को आवश्यकता महसूस होगी तो अजमेर की वर्कशॉप में बड़ी संख्या में ऐसे मेडिकल आइसोलेशन कोच तैयार किए जा सकते हैं। अजमेर के वर्कशॉप का ये कदम देश के उन तमाम महत्वपूर्ण लोगों और संस्थाओं के द्वारा दिए गए सुझावों के आधार पर उठाया गया है, जिनमें बिग बी अमिताभ बच्चन भी शामिल हैं। इसी के साथ देश भर में लागू 21 दिनों के लॉकडाउन के कारण कई प्रवासी मजदूर अपने अपने गांवों को वापस लौट रहे हैं, जिससे महामारी के फैलने का डर बना हुआ है। और अब केंद्र सरकार ने तमाम राज्यों को निर्देश दिए हैं कि वह शहरों में लोगों की आवाजाही को बंद करें, राज्य और जिले की सीमाओं को सील करें। केंद्र सरकार ने सख्ती बरतते हुए स्पष्ट कहा है कि अगर कोई लॉकडाउन का उल्लंघन करता है तो उसे 14 दिन के लिए पृथक केंद्र में भेज दिया जाएगा। इसके साथ ही इन निर्देशों में स्पष्ट है कि लॉकडाउन की पालना करवाने के लिए जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक की निजी तौर पर जिम्मेदारी बनती है।
वहीं अजमेर की khawaja garib nawaj की दरगाह में जियारत के लिए आए 10 राज्यों के 3000 से ज़्यादा जायरीन फंसे हुए हैं और अब इन्हें वापस अपने घर भेजने के लिए दरगाह कमेटी की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रेल मंत्री पीयूष गोयल सहित 10 राज्यों के सीएम और मुख्य सचिव को पत्र लिखा गया है। दरगाह कमेटी सदर अमीन पठान ने पत्र लिखकर दो स्पेशल ट्रेन का एक फेरा चलाने का आग्रह किया है, जिससे दरगाह इलाके में फंसे जायरीन को उनके घर तक भिजवाया जा सके। दरगाह कमेटी ने पूरे दरगाह इलाके में सर्वे किया है और एक आंकड़ा पेश किया है, जिसके मुताबिक 10 राज्यों के 3075 जायरीन इस वक्त अजमेर के अंदर फंसे हुए हैं। इनमें से उत्तर प्रदेश के पाँच सौ उनसत्तर लोग हैं, बिहार के 271, पश्चिम बंगाल के 744, महाराष्ट्र के 255 और आंध्र प्रदेश के 601, कर्नाटक के 356, गुजरात के 75, दिल्ली के 28 और झारखंड के 77 जायरीन अजमेर के अंदर मौजूद हैं। और अजमेर में कोरोना वायरस का एक केस जब से पॉजिटिव मिला है उसके बाद से चिकित्सा क्षेत्र में बड़ा बदलाव किया गया है। 1000 बेड वाले संभाग के सबसे बड़े जवाहरलाल नेहरू अस्पताल को अब पूरी तरह से खाली करवा लिया गया है। अब इस अस्पताल में सिर्फ कोरोना वायरस से संबंधित मरीज ही रखे जाएंगे, साथ ही जो संदिग्ध और पॉजिटिव मरीज होंगे उन्हें अलग-अलग इसी अस्पताल में रखा जाएगा। अस्पताल में आउटडोर पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है और इसके साथ ही इमरजेंसी मरीज को ही कार्डियोलॉजी और यूरोलॉजी विभाग में देखा जाएगा। इसके साथ ही कोरोना वायरस के प्रकोप के मद्देनज़र अधिग्रहित, अधिग्रहित किए गए मित्तल अस्पताल में भी अब जेएलएन अस्पताल के चिकित्सक ही बड़े ऑपरेशन करेंगे। मित्तल अस्पताल में भी मरीजों को देखना बंद कर दिया गया है।